इसक्स फैक्टरीज इंख्रीज चांस अफविंग ट्विंग ट्विंग जूड़ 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 क्यूं पैदा होते हैं जूड़वा या एक साथ तीन बच्चे ये हैं छे वज़ए यह सवाल अक्सर उठता है कि आखिर क्यूं कुछ महिलाओं को जूड़वा या तीन बच्चे एक साथ होते हैं इस पैकेज में हम एकस्पिट के हवाले से इसी सवाल का जवाब देने की कोशिश कर रहे हैं क्या होती है Multiple Pregnancy? Indian Fertility Society के चेप्टर ही और New Neatologist and Rembrowlogist रंधीर सिन्ह का कहना है कि एक से ज्यादा बच्चों को जन्म देने की घटना को Medical Term में Multiple Pregnancy कहा जाता है इसका मतलब है कि किसी महिला के गर्भ में दो या ज्यादा बच्चे हैं बच्चे एक ही एग या अलग अलग एग से हो सकते हैं क्या होते है identical twins? एक ही एग से पैदा होने वाले बच्चे identical कहलाते हैं ऐसा तब होता है जब एक एग एक स्पर्म से Fertilize होता है इसके बाद Fertilize एग दो या ज्यादा हिस्सों में बंट जाता है इसे काफी rare माना जाता है इन बच्चों का चेहरा और नेचर बिलकुल मिलता ज्यूलता होता है क्या होते हैं Fertilize Twins? अलग अलग एग से पैदा होने वाले बच्चे Fertilize कहलाते हैं ऐसा तब होता है जब दो या ज्यादा एक अलग अलग स्पर्म से Fertilize होते हैं अगर महिला के परिवार में पहले से ही Frit Donald Twins हैं तो इसकी संभावना बढ़ जाती है अधिकांच Twins इसी तरह के होते हैं ऐसे Twins इक डैसे भी दिख सकते हैं और अलग अलग भी अलग जो हैं अलग जो कर दो बत्व स्पर्म से क्लिक्पराय भी